अपन तेरे को उधर से ढूंढ के निकालेगा।
Rest in peace.
तो फाइनली दोस्तों थलापति विजय सर के करियर की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म leo को आज बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए 22 दिन पूरे हो चुके हैं। तो दोस्तों बात करेंगे leo फिल्म के शुरुआती 22 दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और जाने के दोस्तों leo ने अपने शुरुआती 22 दिनों में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ का कलेक्शन कर लिया है उसके बारे में हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों leo फिल्म जो कि दोस्तों थलापति विजय और डायरेक्टर लोकेश कनगराज के करियर की सबसे बड़ी बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर फिल्म बन चुकी है। जहां दोस्तों leo ने अपने शुरुआती बाईस दिनों में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर काफी शानदार कमाई कर ली है। तो दोस्तों आप leo फिल्म देख चुके हो तो दोस्तों आपको leo फिल्म कैसी लगा मैं कमेंट करके जरूर बताएं। और दोस्तों वीडियो पूरा देखने से पहले आप हमें सपोर्ट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल पर भी सेट कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उससे पहले दोस्तों लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों बात करें सबसे पहले leo फिल्म के बजट की, तो इस फिल्म को ढाई सौ से तीन सौ करोड़ के बजट में बनाया गया है और इस फिल्म को दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर छह हज़ार स्क्रीन पर रिलीज किया गया था। और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था लोकेश कनगराज ने, जो कि दोस्तों इससे पहले विक्रम और कैथी जैसी ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म दे चुके हैं। और इस फिल्म के लीड रोल में आपको थलापति विजय, संजय दत्त, त्रिशा कृष्णन और अर्जुन सरजा इस फिल्म के लीड रोल में आपको देखने को मिलेंगे। और दोस्तों बात करें leo फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों leo ने अपने शुरुआती पहले ही दिन दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर एक सौ अड़तालीस करोड़ पचास लाख रुपए का कलेक्शन कर लिया था, जो कि दोस्तों इस साल के हाईएस्ट ओपनर फिल्म बन चुकी है। और दोस्तों बात करें leo फिल्म के शुरुआती पहले हफ्ते के total world wide box office collection की, तो इस फिल्म ने अपने शुरुआती पहले हफ्ते में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर चार सौ अस्सी करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। और दोस्तों बात करें leo फिल्म के शुरुआती इक्कीस दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की, तो इस फिल्म ने अपने शुरुआती इक्कीस दिनों में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर छह सौ तीन करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया था। और दोस्तों बात करें इस फिल्म के बाईसवें दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, यानी कि दोस्तों आज के दिन ये फिल्म कितना कलेक्शन कर रही है, तो दोस्तों आज के दिन ये फिल्म एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का इंडियन नेट कलेक्शन करने नजर आ रही है। यानी कि दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती बाईस दिनों में ऑल इंडिया नेट कलेक्शन कर लिया तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए का। तो अभी दोस्तों इस फिल्म ने इंडिया ग्रॉस कलेक्शन किया चार सौ पाँच करोड़ रुपए का। और दोस्तों बात करें leo फिल्म के शुरुआती बाईस दिनों के ओवरसीज के कलेक्शन के बारे में, यानी कि दोस्तों इस फिल्म के जो विदेशों की कमाई है उसमें दोस्तों दो सौ एक करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। यानी कि दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती बाईस दिनों में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस पर छह सौ छह करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। और दोस्तों leo फिल्म हो चुकी है बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।